प्रमुख एवम सामान रोग उसमें हमने वाइरस जनित इससे पहले जो वाइरस जनित दो रोग पढ़े थे रेवीस और दूसरा खसरा अभी हम और कुछ रोगों के बारे में पढ़ेंगे आज का जो हमारा वाइरस जनित रोग है रोग हर्पीज रोग का नाम है हर्पीज इसका जो रोग जनक है वो है हर्पीज सिंप्लेक्स वाइरस यानि एच एस वी हर्पीज सिंप्लेक्स वाइरस यानि एच एस वी इसका जो संचरण होता है यानि जो फैला होता है वो एस रक्षित यौन संपर्थ द्वारा पैलता है यानि कि यह है एक सेक्सवली ट्रांस्मिटेट डिजीज है जो योन संचारित रोगों में आते हैं इसके जो लक्षण है वो इस प्रकार है सबसे पहले जननांगों में जलन वै हुजली जननल हुजली वै दर्द होना दूसरा जननांगों में छोटे छोटे दाले या छाले उबरना दाले उबर सकते हैं छाले उद्पन हो सकते हैं जननांगों में इसका बचाव वै उप्चार इस प्रकार से है कि आई सुरक्षित यौन संपर्ख से बचना चाहिए डूम का इस्तिमाल करना चाहिए इस्तिमाल करना चाहिए तो इस तरह से हमने देखा कि जो रोग है हर्पीज रोग जनग इसका हर्पीज सिंप्लेक्स वाइरस है चस्वी संच्रन इसका होता है एस सुरक्षित यौन संपर्ख द्वारा लक्षन इसका है जननांगों में जलन खुजली वेदा दोना जननांगों में चोटे-चोटे दाले अच्छाले उबरना एस सुरक्षित यौन संपर्ख से बचना चाहिए इसका बचाव है और कंडों का इस्तिमाल करना चाहिए और ऐसा हिलो भील नामप दवाउं का सिवन करना चाहिए यह इसका उपचार है तो इस तरह से यह एक योन संचारित रोग है हर्पीज अगला जो रोग है वो इस प्रकार है अगला रोग हम पढ़ रहे हैं जो वाइरस से होने वाला जो रोग है वो है पोलियो बहुत ही कोमन रोग है बचपन से पोलियो के दवाएं बचपन में पी है पी जाती है और अभी इसका जो लगब उन्मूरन हो चुगा है तो पोलियो जो है उसका रोग जनत पोलियो वाइरस है यह भी वाइरस से होने वाला रोग है इसका संचर्ण जो होता है वो होता है दूसित जल वे भोजन के सेवन द्वारा फैलता आएगे अगर आपन दूसित खाना खा लेते हैं यह पानी पी लेते हैं और उसमें यह पोलियो वाइरस है तो वो संचर्मन फैल जाएगा इसका इसके जो लक्षण है वो मुख्य रूप से जो हाथ पैर है वे कटी प्रदेश यानि कि कमर वाला जो छेतर है में यह वाला जो छेतर है यह सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है और इसमें समवेधन शीलता समाप्त हो जाती है यानि कि यह क्या हो जाता है कि हाथ पैर वे कटी प्रदेश यानि कमर जो है कि वो छेत्र निश्क्रिय हो जाना कि वो काम नहीं करता है निश्क्रिय हो जाता है और कि विकलांगता उत्पन हो जाती है कि यहांने कि जो हाथ पेर हैं वो काम नहीं कर पाते हैं और जो कमर वाला चीतर होता है कटी प्रदेश उसमें वो निश्क्रिय हो जाता है यानि उसमें समवेधन शीलता समाप्त हो जाती है और विकलांगता उत्पन हो जाती है अब इसनों बचाव कैसे करें एक तो वे बोजन का सेवन करना चाहिए दूसरा हम देखें बचपन में पोलियों की दवा पेलानी चाहिए यानि पोलियों की जो दवा है उसका सेवन करना चाहिए तो यह रोग नहीं होगा ठीक है तो टीका गरन में इस पोलियों की दवा को सामिल किया गया है तो जो शेकेंड रोग आजम ने पड़ा वह पोलियों रोग जनक पोलियो वाइरस चंच्रण दूसर जल्वे दूचित भोजन के सेवन से फैलता है लक्षन हाथ पेर और कमर वाला जो छित्रे उसमें निश्क्रेता उत्पन हो जाती है और सरीर में विकलान उता आ जाती है बचाओ के रूप में हमें स्वच जल और स्वच भोजन का सेवन करना चाहिए और जो पोलियों की बचने के लिए जो टीका करण है वो बहुत ही ज़्यादा फाइदेमंद है प्रोपर टीका करण होना चाहिए और बच्चों की इम्मिनिटी यानि प्रतिरक्षा को मजबूत बनाए रखना चाहिए और इसी के साथ हमारा जो यह टोपिक है यह समाप्त हुआ अपनी घरों में रहते हुए सुरक्षित रहते हुए अपनी पढ़ाही को जारी रखिए इस्टे होम बी सेफ